जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं abhisar sharma. खबर बहुत बड़ी है दोस्तों। रफाल घोटाला एक बार फिर अपना सिर दिखा रहा है, एक बार फिर वो जिन्न जिंदा हो गया है और मोदी सरकार चाहे जितनी भी कोशिश करे वो अपना पल्ला नहीं झाड़ सकती। इस मुद्दे को rahul गांधी ने बहुत पहले से ही इसकी अहमियत को समझ लिया था और यही वजह है कि लोकसभा चुनाव और उससे पहले लगातार rahul गांधी ने यह नारा दिया था जो अब आप सुनने वाले हैं।
आज किसी भी चौकीदार, किसी से भी आप पूछ लो, मीटिंग के बाद आप जाना, दिल्ली में कोई भी आपको मिल जाए, बस ये शब्द कहना चौकीदार, उसको आप आस्ते से कहो चौकीदार, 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 जैसे भी कहना है आप चौकीदार बोलो, दूसरे साइड से पता लगेगा चोर है।
और कहीं ना कहीं इसके जरिए उन्होंने सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi पर हमला बोला था। खबर क्या है पहले मैं आपको यह बताता हूं, और इस वक्त आप बोल के लब आजाद हैं तेरे में इस मुद्दे को लेकर सबसे बड़ी पड़ताल देखने जा रहे हैं दोस्तों। खबर आपकी स्क्रीन पर, रफाल सौदे को लेकर जांच के लिए फ्रांस में एक जज की नियुक्ति की गई है। फ्रांस की पब्लिक प्रोसिक्यूशन सर्विसेज की फाइनेंशियल क्राइम ब्रांच पीएनएफ ने कहा है कि इस सौदे को लेकर लगाए गए भ्रष्टाचार और पक्षपात के आरोपों की जांच की जाएगी। यह कदम ऐसे में उठाया गया है जब फ्रेंच एनजीओ शेरपा ने मामले को लेकर शिकायत दर्ज कराई थी और फ्रेंच पब्लिकेशन मीडिया पार्ट ने इस मामले में कई रिपोर्ट्स प्रकाशित की थी। साल 2018 में भी शेरपा ने शिकायत दर्ज कराई थी, लेकिन तब पीएनएफ ने इसे खारिज कर दिया था। बता दें, rafale फाइटर जेट की डील 7.8 बिलियन यूरो की है। और आप जानते हैं इस मुद्दे में फ्रांस के बड़े-बड़े चेहरे फंसते नजर आ रहे हैं। कौन-कौन से चेहरे आपके स्क्रीन पर दोस्तों जो लोग फंस रहे हैं उसमें है फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति FRANCOIS HOLLANDE, जिन्होंने इस rafale समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। दूसरा शख्स जो इसमें फंस रहा है वो है फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों, जो कि इस वक्त फ्रांस के राष्ट्रपति हैं।
इसके अलावा उस समय के वित्त मंत्री और उनके कामकाज को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। यही नहीं, तत्कालीन रक्षा मंत्री और फ्रांस के विदेश मंत्री जीन येवेस ली ड्रियन से भी जुड़ी चीजों को लेकर पूछताछ हो सकती है। तो ये तमाम चेहरे जो हैं बहुत बहुत बड़े चेहरे हैं दोस्तों, और इसको लेकर जांच शुरू हो गई है। मगर मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि आखिर भारतीय जनता पार्टी सरकार इस बात को लेकर पल्ला क्यों झाड़ रही है? कांग्रेस ने इस मुद्दे पर बड़ा हमला कर दिया है और इस हमले के जरिए उसने कहीं ना कहीं मीडिया को तो चुनौती दी ही है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अब कम से कम मीडिया को यह मुद्दा उठाना चाहिए। और कांग्रेस ने इस मुद्दे पर ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के गठन की भी मांग की है और कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को उस जेपीसी के सामने हाजिर होना चाहिए। क्या कहा रणदीप सुरजेवाला ने, आप खुद सुनिए दोस्तों।
आदरणीय मित्र, ये कांग्रेस बनाम भाजपा का मुद्दा है ही नहीं। ये मुद्दा इस देश की राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा है। ये मुद्दा खजाने को लूटकर चूना लगाने से जुड़ा है। ये मुद्दा rafale सौदे में भ्रष्टाचार से जुड़ा है। rafale जहाज एक अच्छा जहाज है जिसकी खरीद कांग्रेस सरकार कर रही थी बहुत कम रेट पर, उसको कई गुना रेट पर खरीदा गया। और जब कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष श्री rahul गांधी जी ने यह मामला बार-बार उठाया तो सरकार ने बजाय जवाब देने के उपहास और मजाक उड़ाया। हम अदालत में नहीं गए क्योंकि हमारा मानना था कि अदालत इसका निर्णय नहीं कर सकती, जेपीसी ही कर सकती है, क्योंकि इसमें एविडेंस की, कागजात देखने की और जरूरत पड़े तो प्रधानमंत्री को भी गवाही के लिए पेश करने की जरूरत है। इसलिए इस सारे मामले को लेकर अब फ्रांस की सरकार में फ्रांस की जो पब्लिक प्रोसिक्यूशन एजेंसी है, जब उन्होंने ही प्रथम दृष्टि से भ्रष्टाचार स्वीकार कर लिया, जब उन्होंने ही प्रथम दृष्टि से यह स्वीकार कर लिया कि गड़बड़ झाला और घोटाला है, जब उन्होंने ही एक जज बिठाकर पूरे मामले की जांच शुरू कर दी, जिसमें उनके एक मौजूदा राष्ट्रपति और एक पूर्व राष्ट्रपति जांच के घेरे में आ गए, तो मुझे बताइए जिस देश में, यानी हमारे देश में, जहां यह घोटाला असली में हुआ, क्या वहां जेपीसी की जांच नहीं होनी चाहिए? जांच अवश्य होनी चाहिए। और मीडिया के साथी हों या दूसरे साथी हों, जो जो इस पूरे मामले को आप पटाक्षेप कर रहे थे या इसको दबाने की कोशिश कर रहे थे, मैं उनसे भी बड़ा विनम्र हाथ जोड़कर अनुरोध करूंगा कि ये राष्ट्रहित का मामला है, ये उन लोगों के खिलाफ मामला है जो देश के खजाने को चूना लगाकर अपनी जेबें भर रहे हैं। और इसमें कौन दोषी है, कैसे कैसे घोटाला हुआ, किस किस ने किया, सरकार में बैठे किन किन सफेद पोशों की भूमिका है, ये सारी खुलकर सामने आनी चाहिए और जेपीसी प्रोब होनी चाहिए। धन्यवाद।
दोस्तों, सबसे अजीब बात इस पूरे मामले में है कि इस मामले को लेकर लगातार कुछ ना कुछ बातें सामने उभर कर आती रहीं। अब से सिर्फ कुछ हफ्तों पहले मैंने इसी मंच पर आपको बताया था कि अब एक और बड़ा खुलासा हुआ है जिसके जरिए यह पता चला है कि फ्रांस की कंपनी डासो ने यहां भारत में एक बिचौलियों को बेहिसाब पैसा दिया था। मेरी वो पड़ताल क्या थी मैं आपको आगे जाके बतलाऊंगा, मगर उससे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी तरफ से इस मुद्दे को लेकर प्रतिक्रिया दी है और एक बार फिर उन्होंने rahul गांधी पर हमला बोला है। मगर संबित पात्रा ने अपनी इस प्रतिक्रिया में काफी गलत बयानी की है। झूठ नहीं बोल सकता दोस्तों, क्योंकि असंसदीय भाषा है। मगर संबित पात्रा ने अपने इस बयान में कहा है कि फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति FRANCOIS HOLLANDE ने कहा है कि हम पर रिलायंस को चुनने का कोई दबाव नहीं था। सरासर गलत। पहले आप सुनिए संबित पात्रा कह क्या रहे हैं, क्योंकि इसमें दो बातें कहते हैं वो। पहली बात वो ये कहते हैं कि फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति ने कह दिया कि हम पर रिलायंस को चुनने का कोई दबाव नहीं था। दूसरी बात वो कहते हैं कि रक्षा मंत्रालय के अधिकारियों पर भी इस डील को लेकर कोई दबाव नहीं था। इन दोनों चीजों का मैं पर्दाफाश करने वाला हूं। सबसे पहले सुनिए संबित पात्रा क्या कह रहे हैं।
उस समय के फ्रांस के राष्ट्राध्यक्ष होलांड के नाम को भी उन्होंने रखा था और होलांड साहब ने उस समय कहा था, और मैं कोट भी करता हूं, उन्होंने कॉन्ट्रेडिक्ट किया था कि I am unaware of any pressure to choose Reliance as the offset partner. उस समय फ्रेंच प्रेसिडेंट ने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि वो अनअवेयर हैं कि कहीं ना कहीं प्रेशर डाला गया है रिलायंस को चूज करने के लिए ऑफसेट पार्टनर के रूप में। ये बात स्पष्ट हुई थी। ठीक उसी प्रकार जो दूसरा झूठ rahul गांधी जी ने कहा था कि जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर कुछ ऑफिसर हैं, उन ऑफिसर्स ने सजेस्ट किया था कि ये डील ठीक नहीं है, मगर उनके ऊपर दबाव डाल करके कहीं ना कहीं उनके साथ अन्याय करके उन्हें छुट्टी पर इत्यादि भेज करके इस डील को पारित किया गया। बाद में उसी ऑफिसर ने सामने आके सच्चाई रखा और कहा कि मैं तो कैम्ब्रिज में अध्ययन करने के लिए गया था और स्टडी लीव पहले से ही मुझे सैंक्शन हो चुका था।
अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति FRANCOIS HOLLANDE ने दरअसल कहा क्या था। आपके स्क्रीन पर Former French President Francois Hollande on Friday said he was not aware if Indian government had put any sort of pressure on Reliance and Dassault to work together for the 58,000 crore Rafale jet deal. उन्हें इस बात की कोई जानकारी नहीं थी कि रिलायंस और डासो पर दबाव डाला गया था। उन्हें इस बात की कोई जानकारी नहीं थी। और आगे क्या कहते हैं वो? Hollande, while responding to a question by news agency AFP, said only Dassault can comment on this. क्या कहा उन्होंने? इस पर सिर्फ डासो कमेंट कर सकता है, यानी कि FRANCOIS HOLLANDE मामले से बचकर निकल गए। और कुछ दिनों पहले उन्होंने क्या कहा था आपके स्क्रीन पर?
Francois Hollande, in an interview to investigative agency Mediapart, had earlier claimed that France did not have a say in choosing Reliance. यानी कि रिलायंस को चुनने को लेकर उन पर दबाव था, नंबर एक, भारत सरकार का। नंबर दो, हम हमें कोई अधिकार, कोई स्वतंत्रता नहीं थी कि हम भारत के अंदर अपने किस पार्टनर को चुने। तो यही तो बड़ा सवाल है दोस्तों कि आखिर क्यों भारत सरकार रिलायंस इंडस्ट्रीज को चुनने का दबाव बना रही थी। और बात यहां नहीं रुकती दोस्तों, वायर की एक खबर देखिए, इस मामले की जांच क्यों हो रही है मैं आपको बताता हूं। खबर देखिए, Setback for Modi, Macron as French judge opens criminal investigation into Rafale deal with India. यह खबर क्या कह रही है मैं आपको बताता हूं कि 26 मार्च 2015 को रिलायंस और डासो के बीच में समझौता होता है, बातचीत होती है रफाल डील को लेकर, और 15 दिन बाद modi पहुंचते हैं फ्रांस, वहां पर उनकी मुलाकात होती है फ्रांसवा ओला से। यानी कि दोनों देशों के, एक देश के प्रधानमंत्री दूसरे देश के राष्ट्रपति की मुलाकात से पहले ही समझौता हो जाता है। ऐसा कहीं सुना है आपने? अरे भाई, पहले मुलाकात होती है, उस मुलाकात के बाद जमीन तैयार की जाती है, फिर पार्टनर्स चुने जाते हैं और फिर डील होती है। यहां तो पहले ही डील हो गई थी, तो यहां आप सीधे तौर पर पकड़े गए। संबित पात्रा एक और गलत बयानी करते हैं। संबित पात्रा यह कहते हैं कि rahul गांधी ने एक झूठ यह भी कहा कि रक्षा मंत्रालय के अधिकारियों पर यह दबाव बनाया गया था। अब दोस्तों, मैं आपको आज से करीब दो साल पहले मैंने एक कार्यक्रम किया था, दस्तावेजों के साथ बतलाने वाला हूं कि किस तरह से रक्षा मंत्रालय ने प्रधानमंत्री कार्यालय की दखलंदाजी को लेकर अपनी नाइत्तिफाकी, अपनी आपत्ति दर्ज की थी। क्या कहा था मैंने आज से करीब दो साल पहले उस कार्यक्रम में, आप खुद सुनिए। दोस्तों, सबसे पहले तो हम पैरा फाइव का रुख करना चाहेंगे जो हिंदू की रिपोर्ट में है। इसमें deputy secretary defence S K Sharma क्या कह रहे हैं? प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा ऐसे समानांतर चर्चा से रक्षा मंत्रालय का पक्ष कमजोर होता है। हम पीएमओ को सलाह देना चाहते हैं कि वो फ्रांस के साथ समानांतर बातचीत न करे। अगर आपको रक्षा मंत्रालय में विश्वास नहीं है तो आप बातचीत के पैमाने को बदलकर इसे पीएमओ की नुमाइंदगी में आगे बढ़ाएं। यानी कि रक्षा मंत्रालय से आपत्ति की प्रधानमंत्री कार्यालय दखल दे रहा है, जिससे भारत का पक्ष कमजोर पड़ रहा है। और इसी बात को दोहराया है डिफेंस सेक्रेटरी जी मनोहर कुमार ने। मनोहर कुमार कहते हैं, रक्षा मंत्री उस वक्त परिकर थे, इस पर ध्यान दें क्योंकि इससे हमारी वार्ता की क्षमता, नेगोशिएशन पावर पर असर पड़ता है। यानी कि दो लोग रक्षा मंत्रालय से कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री कार्यालय दखल दे रहा है, क्यों दे रहा है, रहस्यमय तरीके से दखल दे रहा है, इसकी वजह क्या है, और ऐसा प्रधानमंत्री कार्यालय ना करे, और अगर उन्हें दखल देना है तो आप ही नुमाइंदगी करो भाई बातचीत की।
इसके जवाब में अब हिंदू ने दरअसल यहां तक दिखाया था, उसके नीचे जो है, जो पक्ष है वो बाद में आता है और इसे एएनआई ने छापा है, मगर इससे मामला बदल नहीं जाता है। पर्रिकर इसमें क्या कहते हैं? मनोहर पर्रिकर कहते हैं कि प्रधानमंत्री कार्यालय, ऐसा लगता है कि पीएमओ और फ्रांस सरकार इस वार्ता पर नजर रखे हुए थी जो शिखर सम्मेलन का परिणाम थी। पैरा फाइव ओवर रिएक्शन है, जरूरत से ज्यादा दी गई प्रतिक्रिया है। रक्षा सचिव प्रधानमंत्री कार्यालय में उनके निजी सचिव के साथ मामले को सुलझाएं। यानी कि मनोहर पर्रिकर कह रहे हैं कि भाई आप प्रधानमंत्री कार्यालय से इस मामले को सुलझाएं। यानी कि मोदी सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट को कहा था, गलत बयानी की थी कि प्रधानमंत्री कार्यालय इस बातचीत में शामिल नहीं है। अब आप कहेंगे कि दिक्कत क्या अगर प्रधानमंत्री कार्यालय इसमें शामिल हो गया है? इसमें दो दिक्कतें हैं दोस्तों, इसमें बहुत ध्यान से सुनना होगा मैं आपको क्या कह रहा हूं। दिक्कत नंबर एक, यह नाम अनिल अंबानी। दोस्तों, इस नाम के आने के बाद rahul गांधी ने भी हमला तेज बोल दिया और जैसे कि मैं आपको कुछ देर में बताने वाला हूं, इससे काफी शक भी पैदा होता है। दूसरी बात दोस्तों, एक संवैधानिक प्रक्रिया है जो पिछले सत्तर सालों से चली आ रही है। उस संवैधानिक प्रक्रिया के अंतर्गत सिर्फ डिफेंस कमेटी ऐसे मामलों में बातचीत करती है, प्रधानमंत्री कार्यालय का दखल नहीं देता है। मेरा सवाल modi जी से यह है, आप छत्तीस विमानों के लिए दखल दे रहे थे और कहीं यह दखल इसलिए तो नहीं है क्योंकि मित्रों का साथ और मित्रों का विकास करना चाहते हैं आप। ये मित्र आपके अनिल जी। और जैसा कि कुछ देर पहले मैंने आपको बताया, रफाल डील को लेकर दोस्तों लगातार खबरें सामने उभर कर आ रही थी, लगातार यह बात सामने उभर कर आ रही थी कि कुछ ना कुछ गड़बड़ जाला है। मसलन आपके सामने रोहिणी और रवि नायर की खबर देखिए वायर की। क्या आप जानते हैं कि डासो ने रिलायंस की एक डेड कंपनी, वो कंपनी जो काम ही नहीं कर रही थी, उसमें दो सौ चौरासी करोड़ रुपए लगाए? आप मुझे बताइए ना, जो कंपनी काम ही नहीं कर रही है, जिस कंपनी में पैसा लगाने का कोई फायदा नहीं है, डासो ने अनिल अंबानी की इस कंपनी में इतना पैसा क्यों लगाया, बताइए। यह है वो पड़ताल वायर की जो रोहिणी सिंह और रवि नायर ने की थी, जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर हैं। सवाल इसी तरह से लगातार रफाल डील पर उठते रहे हैं। और अब मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों कि किस तरह से रक्षा मंत्रालय पर भी लगातार दबाव था। आज से कुछ दिनों पहले मैंने कार्यक्रम किया था, सुनिए।
मुद्दा क्या है मेरे दर्शकों को एक एक करके बहुत ही सरल भाषा में आपको समझाने वाला हूं कि, कि आपको इसके एक एक बिंदु पर गौर करना पड़ेगा दोस्तों। पहला मुद्दा, फ्रांस के एक पब्लिकेशन ने दावा किया है कि rafale बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी डासो को भारत में एक बिचौलियों को एक मिलियन यूरो बतौर गिफ्ट देने पड़े। अब ये बिचौलिया कौन है? आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये है सुशेन गुप्ता और यहां आप देख सकते हैं ये शख्स जो है खड़ा हुआ है सदगुरु के साथ। जी हां, डायमेंशन वाले सदगुरु के साथ। और यही नहीं दोस्तों, ये वो शख्स है जिसे ऑगस्टा वेस्टलैंड मामले में गिरफ्तार भी किया जा चुका है, यानी कि इनकी प्रशस्ति है, इनकी जो तारीफ जो है वो बहुत लंबी है। इसके बाद गौर कीजिए, फ्रांसीसी मीडिया के इस खुलासे के बाद एक बार फिर दोनों देशों में rafale की डील को लेकर सवाल खड़े होने लगे हैं। फ्रांस के पब्लिकेशन मीडिया पार्ट ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि 2016 में जब भारत फ्रांस के बीच rafale लड़ाकू विमान को लेकर समझौता हुआ, उसके बाद डासो ने भारत में एक बिचौलिए को एक मिलियन यूरोस की राशि दी थी। साल 2017 में डासो ग्रुप के अकाउंट में जो हैं इतने यूरोस गिफ्ट टू क्लाइंट्स के तौर पर ट्रांसफर हुए थे। गिफ्ट टू क्लाइंट के तौर पर यह किसी और ने नहीं बल्कि डासो ने किया। आप यह सवाल जरूर करना चाहेंगे कि यह जो दावा मीडिया पार्ट कर रहा है दरअसल इसका खुलासा कैसे हुआ? तो इसके लिए मैं आपको इंडिया टुडे ग्रुप के एक आर्टिकल के यह अंश पेश करना चाहूंगा। इस बात का खुलासा तब हुआ जब फ्रांस की एंटी करप्शन एजेंसी एएफए ने दासों के खातों का ऑडिट किया, यानी कि उसकी जांच की। मीडिया पार्ट की रिपोर्ट के मुताबिक खुलासा होने पर डासो ने सफाई में कहा था कि इन पैसों का इस्तेमाल rafale लड़ाकू विमान के 50 बड़े मॉडल्स बनाने में हुआ था, लेकिन ऐसे कोई मॉडल्स बने ही नहीं थे। फ्रांसीसी रिपोर्ट का दावा है कि ऑडिट में यह बात सामने आने के बाद एजेंसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, जो फ्रांस के राजनेताओं और जस्टिस सिस्टम की मिलीभगत को भी दिखाई देता है। कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने वो शख्स आपको दिखाया, सुशेन गुप्ता। इस मामले का भारतीय लिंक क्या है यह भी अब आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय कंपनी डेफसिस सॉल्यूशंस के इनवॉइस में दिखाया गया है कि जो 50 मॉडल तैयार हुए उसकी आधी राशि उन्हें दी थी। हर एक मॉडल की कीमत करीब बीस हजार यूरो से अधिक थी। हालांकि सभी आरोपों का डॉसो ग्रुप के पास कोई जवाब नहीं था और उसने ऑडिट एजेंसी के जवाब नहीं दिए। साथ ही डॉसो यह भी नहीं बता सका कि आखिर उसने यह गिफ्ट की राशि किसे और क्यों दी थी। जिस भारतीय कंपनी का नाम इस रिपोर्ट में लिया गया है उसका पहले भी विवादों से नाता रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी का मालिक सुशेन गुप्ता पहले ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाले के केस में जेल जा चुका है।
वो सुशेन गुप्ता जो एक बार फिर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। आपको खुद से सवाल पूछना पड़ेगा दोस्तों कि आखिर भारतीय जनता पार्टी डासों की प्रवक्ता क्यों बनी हुई है? आखिर क्यों रविशंकर प्रसाद ये कह रहे हैं इस मामले की जांच करने की जरूरत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी इसकी जांच कर चुका है। दोस्तों, आज से दो साल पहले इसी मंच पर, यानी कि NewsClick के मंच पर, मैंने आपके सामने, फरवरी का महीना था दो साल पहले यानी कि 2019, उस वक्त मैंने आपके सामने कुछ सवाल उठाए थे और आज भी वो सवाल वाजिब हैं। वो सवाल क्या है दोस्तों, एक एक करके। सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा, दिखाना चाहूंगा गोवा के मिनिस्टर विश्वजीत राणे की एक पत्रकार के साथ हुई बातचीत, जिसमें वो कह रहा है कि मनोहर पारिकर के बेडरूम में रफाल को लेकर कुछ ऐसे सीक्रेट्स हैं, कुछ ऐसी गुप्त बातें हैं और इसके चलते मोदी सरकार इनसे कभी पंगे नहीं ले सकती। वो बातचीत क्या है, आप सुनिए।
Apart from that, Chief Minister makes one very interesting statement that I have all the information of Rafale in my bedroom, which you should actually make a story and put it because you can actually you can cross check with somebody who you're close to from within the cabinet.
Okay.
Because this is how, you, you know, this is something which he said, that means he's holding them to ransom.
तो क्या आज ये वक्त हो नहीं गया है कि मनोहर पारिकर के बेडरूम में आखिर वो क्या राज थे, क्या इसे पता नहीं लगाया जाना चाहिए? और बात यहां नहीं रुकती है दोस्तों। और बार बार दोस्तों, जैसे ही मोदी सरकार इस मामले में शामिल होती है, सबसे पहले तो क्या होता है, विमान की कीमतें जो हैं वो तीन गुना बढ़ जाती हैं और जितने विमान हमें लेने होते हैं वो भी एक तिहाई कम हो जाते हैं। और यही नहीं दोस्तों, आपको दो चीजों पर गौर करना पड़ेगा। सीबीआई के पूर्व निदेशक आलोक वर्मा इस मामले की जांच करना चाहते थे, उन्हें रातों रात अपने पद से हटा दिया गया। क्यों बताइए? अगर आपको लगता है कि इस डील में कोई दिक्कत नहीं थी तो आपने उन्हें जांच क्यों करने दिया? रातों रात सीबीआई में तख्ता पलट क्यों कर दिया गया? इसके अलावा एंटी करप्शन क्लॉज वो भी रफाल डील से हटा दिए गए। और यही सवाल कहीं ना कहीं कांग्रेस भी उठा रही है कि आपने रफाल डील से ये एंटी करप्शन क्लॉजेस क्यों हटा दिए? कार्यक्रम में आपने सुना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। यह सुनने में बहुत अच्छा लगता है दोस्तों, मगर ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की पड़ताल भी तो होनी चाहिए ना। आप खुद जानते हैं इस देश में लोकपाल को लेकर इतना बड़ा आंदोलन हुआ, अब वो लोकपाल कहां है, अन्ना हजारे कहां है, किसी को कुछ नहीं पता। यह बात अलग है कि उस आंदोलन में जितने लोग शरीक हुए सब कोई ना कोई फायदा ले गए। हम्म, अब वो लोकपाल कहां है कुछ नहीं जानता पता। इसके अलावा सीएजी वो मंच है जहां पर मुद्दों की जांच होती है, डील्स की जांच होती है। आज वो सीएजी पूरी तरह से निष्क्रिय है, पूरी तरह से इनफेक्टिव है, पूरी तरह से इनएक्टिव है।
क्या यह सवाल उठने लाजमी नहीं है? जब इस देश की संस्थाएँ ही काम नहीं कर रही हैं, जब इस देश की संस्थाएँ इस तरह से रुख अख्तियार कर रही हैं जैसे कुछ गड़बड़ है ही नहीं, तो फिर मामले की जांच कैसे होगी? कायदे से यह मीडिया का कर्तव्य होता है कि वो इस सवाल को उठाएँ, मगर जैसा कि मैंने इस कार्यक्रम में साबित किया कि NewsClick लगातार इस मुद्दे को आपके सामने उठाता रहा है। मैंने बोल के लब आजाद हैं तेरे में, न्यूज चक्र में आपके सामने लगातार ये मुद्दे उठाए हैं और आगे भी हम ये मुद्दे उठाते रहेंगे। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को ढेरों सवालों के जवाब देने होंगे, मगर क्या वो इन सवालों के जवाब देंगे? खैर, देखा जाएगा।